राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ प्रमुख मोहन भागवत के डीएनए वाले बयान पर वरिष्ठ कांग्रेसी और मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री दिग्विजय सिंह ने तंज कसा है। उन्होंने कहा, अगर हिंदुओं और मुसलमानों का डीएनए एक ही है तो धर्म परिवर्तन के खिलाफ कानून बनाने का क्या फायदा है? लव जिहाद के खिलाफ कानून बनाने की क्या जरूरत थी? इसका मतलब है कि मोहन भागवत और एआईएमआईएम प्रमुख असदुद्दीन ओवैसी का डीएनए भी एक ही है। सिंह ने ये बयान मध्य प्रदेश के सीहोर में बुधवार देर रात एक श्रद्धांजलि सभा के बाद पत्रकारों के सवाल पर दिया। दिग्विजय सिंह के बयान पर मध्य प्रदेश के गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा ने कहा कि सर संघ चालक मोहन भागवत की सोच राष्ट्र की एकता और अखंडता की है, तो वहीं दिग्विजय की सोच अलगाववादी वाली है। उनके बयानों में सिर्फ और सिर्फ समाज के विभाजन की बातें और सांप्रदायिकता ही नजर आती है। दक्षिण अफ्रीका के पूर्व राष्ट्रपति जैकब जुमा ने अदालत की अवमानना के एक केस में हुई सजा काटने के लिए खुद को पुलिस के हवाले कर दिया है। जुमा द्वारा संचालित एक फाउंडेशन ने कहा है कि वो बुधवार देर रात क्वाजुलू नताल प्रांत में अपने घर के पास एक जेल में हाजिर हो गए हैं। इससे पहले पुलिस ने चेतावनी दी थी कि उन्यासी वर्षीय जैकब जुमा ने बुधवार रात 12 बजे तक अगर खुद सरेंडर नहीं किया तो वो उन्हें गिरफ्तार करने के लिए तैयार हैं। जुमा को पिछले हफ्ते भ्रष्टाचार की एक जांच में शामिल नहीं होने पर 15 महीने की जेल की सजा सुनाई गई थी। इस पूरे मामले में जिस नाटकीय ढंग से पुलिस ने चेतावनी दी और जिस तरह जुमा ने सरेंडर किया, उससे लोगों में इस केस के बारे में दिलचस्पी बढ़ गई। हेटी के राष्ट्रपति जोवेनेल मोइज की एक हमले में मौत हो गई है। हेटी के अंतरिम प्रधानमंत्री क्लॉड जोसेफ ने कहा है कि ये हमला हेटी की राजधानी पोर्ट ओ प्रिंस स्थित राष्ट्रपति आवास पर हुआ था। जोसेफ ने कहा कि राष्ट्रपति आवास पर स्थानीय समय के अनुसार एक बजे कुछ हथियारबंद लोगों ने हमला किया था। कहा जा रहा है कि इस हमले में राष्ट्रपति मोइज की पत्नी भी जख्मी हुई हैं। जोसेफ ने कहा है कि कानूनन व्यवस्था को पटरी पर लाने के लिए सभी तरह के कदम उठाए गए हैं। मोइज महज तिरपन साल के थे और वे फरवरी 2017 से सत्ता में थे। माइकल मार्टली की जगह मोइज ने ली थी। मोइज पर भ्रष्टाचार के कई आरोप थे। इसे लेकर वे कई विरोधी प्रदर्शनों का सामना कर चुके थे। राष्ट्रपति जोवेनेल मोइज का कार्यकाल काफी उथल-पुथल भरा रहा। उन पर भ्रष्टाचार के आरोप लगे और उन्हें बार-बार सरकार विरोधी प्रदर्शनों के दौरान हिंसा की चुनौती का भी सामना करना पड़ा। हिमाचल प्रदेश के छह बार मुख्यमंत्री रहे कांग्रेस नेता वीरभद्र सिंह का सत्तासी साल की उम्र में गुरुवार को निधन हो गया। वे लंबे समय से बीमार चल रहे थे। गुरुवार की सुबह पौने चार बजे उन्होंने शिमला के इंदिरा गांधी मेडिकल कॉलेज अस्पताल में आखिरी सांस ली। यहां वे करीब दो महीने से भर्ती थे। सोमवार को उन्हें सांस लेने में तकलीफ थी, जिसके बाद उन्हें वेंटिलेटर पर रखा गया था।
वीरभद्र सिंह को दो बार कोरोना भी हुआ था। पहली बार 12 अप्रैल और दूसरी बार 11 जून को उनकी रिपोर्ट पॉजिटिव आई थी। एक दिन पहले ही बुधवार को आईजीएमसी के मेडिकल सुपरिटेंडेंट डॉक्टर जनक राज ने कहा था कि वीरभद्र सिंह की हालत गंभीर है, लेकिन स्थिर बनी हुई है। वीरभद्र सिंह का जन्म 23 जून 1934 को हुआ। उनके पिता पद्म सिंह बुशहर रियासत के राजा थे। वीरभद्र सिंह उन्नीस सौ बासठ में पहली बार महासू सीट से लोकसभा चुनाव जीते थे। इसके बाद वे उन्नीस सौ सड़सठ, उन्नीस सौ इकहत्तर, उन्नीस सौ अस्सी और 2009 में भी लोकसभा के लिए चुने गए। वीरभद्र पहले रोहड़ू सीट से विधानसभा चुनाव लड़ते थे। बाद में रोहड़ू सीट आरक्षित हुई तो उन्होंने 2012 में शिमला ग्रामीण सीट से चुनाव लड़ा। 2017 में उन्होंने यह सीट बेटे विक्रमादित्य सिंह के लिए छोड़ दी और खुद अर्की से चुनाव लड़े। अभी वे अर्की अभी वे अर्की सीट से विधायक थे।